नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम हैं हर की पौड़ी हरिद्वार में। हरि की पौड़ी भारत के उत्तराखंड राज्य की एक धार्मिक नगरी हरिद्वार का एक पवित्र और सबसे महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है। इसका अर्थ है हरि यानी नारायण के चरण। हरिद्वार में गंगा के किनारे हर की पौड़ी प्रमुख और लोकप्रिय घाट है। इसे राजा विक्रमादित्य ने बनवाया था। यहाँ पर आप एयर, ट्रेन और सड़क के द्वारा बहुत ही आसानी से पहुँच सकते हैं। यहाँ निकटतम railway station Haridwar railway station है। हरिद्वार भारत के प्रमुख स्थलों के साथ रेलवे नेटवर्क द्वारा अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। अगर आप बाय एयर आना चाहते हैं तो यहाँ का निकटतम हवाई अड्डा जौली ग्रांट देहरादून हवाई अड्डा है, जो यहाँ से मात्र बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। वहाँ से आपको टैक्सी इसी इजीली मिल जाएगी, जो आपको हर की पौड़ी हरिद्वार तक छोड़ देगी। यह भारत का सबसे प्रमुख घाट है, जिसकी सूर्यास्त के समय गंगा आरती पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है। हरिद्वार में स्थित इस घाट की बहुत मान्यता है। कहा जाता है कि इस घाट पर स्नान करने से सीधे मोक्ष की प्राप्ति होती है। सूर्यास्त के समय इस घाट की खूबसूरती देखते ही बनती है। चलिए मैं आपको हर की पौड़ी के इतिहास के बारे में बताती हूँ। देवताओं और दानवों के बीच हो रहे समुद्र मंथन के दौरान जब विश्वकर्मा जी अमृत के लिए झगड़ रहे देव दानवों से बचाकर अमृत ले जा रहे थे, तभी अचानक अमृत की कुछ बूंदें धरती पर गिर गईं और वह स्थान धार्मिक महत्व वाले स्थान बन गए। अमृत की बूंदें हरिद्वार के हर की पौड़ी घाट पर भी गिरी थी, इसलिए हर की पौड़ी घाट पर स्नान करना हरिद्वार आए हर श्रद्धालु की इच्छा होती है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस घाट पर स्नान करने से सीधे मोक्ष की प्राप्ति होती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस घाट को राजा विक्रमादित्य ने पहली शताब्दी ईसा पूर्व में अपने भाई बीरथरी के याद में बनवाया था। ऐसी मान्यता है कि बीरथरी हरिद्वार आया था और उसने पावन गंगा की तपस्या हरिद्वार के इसी तट पर की थी। बीरथरी के मरने के बाद उसके भाई राजा विक्रमादित्य ने बीरथरी के नाम पर एक घाट का निर्माण भी करवाया, जो बाद में हर की पौड़ी के नाम से प्रसिद्ध हो गया। हर की पौड़ी को ब्रह्मकुंड भी कहा जाता है। यही वह स्थान है जहाँ से माँ गंगा पर्वतों और पहाड़ों को छोड़ मैदानी इलाकों की दिशा पकड़ती है। ऐसा माना जाता है कि हर की पौड़ी घाट के ऊपरी दीवार पर स्वयं विष्णु जी ने अपना पग्न चिन्ह छोड़े हैं, जिसे हर समय माँ गंगा अपनी पवित्र लहरों से छूती रहती है।
हरिद्वार में रहने के उचित प्रबंध हैं। यहाँ किफ़ायती और आरामदायक धर्मशालाएँ, होटल और लॉज आसानी से मिल जाते हैं। कुछ गंगा के तट पर ही उपलब्ध हैं, जो आप पहले से बुकिंग कराएँगे या वहाँ पहुँच के भी आप बुकिंग करवा सकते हैं। यहाँ पर ज़्यादातर भक्त सावन के महीने में, महाशिवरात्रि के महीने में, कुंभ और गर्मियों की छुट्टियों में बहुत अच्छे से यहाँ पे भक्तों का आगमन होता है। यहाँ पे भक्त गंगा माँ के दर्शन करने और गंगा आरती अटेंड करने आते हैं। महिलाओं के लिए यहाँ अलग से घाट बना हुआ है और महिलाओं और पुरुषों के लिए अलग अलग घाटों की व्यवस्था यहाँ बहुत ही आराम से की गई है और बहुत ही साफ़ सुथरा है हरिद्वार। और आप आइए और यहाँ पर आप ऑटो और रिक्शा से आराम से घूम सकते हैं और यहाँ पे लोकल रिक्शास हैं जो आपको यहाँ आसपास के पूरे के पूरे हरिद्वार के दर्शन करा देंगे। यहाँ पे खाने पीने की बहुत अच्छी व्यवस्था है। यहाँ पे आपको पूड़ी भाजी, पूड़ी सब्जी और पूड़ी कचौड़ी मिल जाती है। साथ ही आपको इंडियन फ़ूड, दाल मखनी, छोले वगैरह इजीली उपलब्ध होते हैं और आप यहाँ पे बहुत ही आसानी से घूम सकते हैं। और गंगा स्नान करके आप नाश्ता करिए, लस्सी पीजिए और शाम को आरती अटेंड करिए। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सुबह आते हैं और गंगा स्नान करके शाम की ट्रेन से वापस चला जाते हैं। सो, आप आज हरी की पौड़ी में हैं और आप बताइएगा कि आपको ये एपिसोड कैसा लगा।